रज सुप्रीम कोट में सुनवाई के दोरान सीबियाई के स्टेटिस रिपोर्ट में चौकाने वाला परदा फाश्वा कोटम के वक्त में भी अंतर है आरोपी की मेडिकल जाच पर भी कोट ने सवाल उठाए हैं यहां पर एक ट्रेनी डॉक्टर के रेप के बाद हत्या कर दी गई उस मामली में सीबियाई जाच कर रही है आज सीबियाई को स्टेटिस रिपोर्ट सौपता था इस स्टेटिस रिप चता कांड में हो रहे खुलासे के बीच बीजेपी ने ममता सरकार पर निशाना साधा केश्व प्रसाद मौरे ने कहा ममता बैनर जी तुष्टी करण की घिनवनी राजनीती कर रही है तो भुपेंदर चौधरी ने भी हमला बोला है ममता बैनर जी जी की सरकार तुष्टी करण की घटिया घिनवनी और पिछड़ा विरोधी राजनीती की अपराधी है एसी सरकार जिसके सरकार में पर्सिम मंगाल में कानून व्यवस्था ध्वस्थ हो चुकी है लोगों के जान बचाने वाले डाक्टरों की भी जीवन और उनका सम्मान और उनकी इज़त सुरच्छित नहीं है और उसी के साथ जब पिछड़ों का इस प्रकार से हक छिनने का काम किया जाए तो वह एक गंभीर विसे है बहुत चिंता का विसे है यह दुखद है जिस प्रकार का बरताब महिला सुरक्षा को लेकर इस प्रकार की घटनाओं को लेकर राज्य सरकार का है तो यह कही ना कहीं दुखद है लेकिन मुझे विश्वास है कि संबेदाने के संस्था है और माने न्याले के आधीन भी से है तो जो भी बिदी संबत इसमें कठोर कारवाई है संदीब घोश की भूमिका लगातार संदे के के खेरे में है शुरू सभी काई सवाल संदीब घोश की भूमिका पर है और अब कॉलेज के पूर्व सुप्रेंटेंडेंट अक्तर अली ने भी न्यूजेटीन से खास बाचेत के तोरान संदीब घोश पर कई गंबीर आरोप लगाए हैं आपको इससे पर एक रेपोर्ट दिखाते हैं आरजिकर मेडिकल कॉलिज पर संगीन आरोप पूर्व प्रिंसिपल संदीब था लाशो का सौधागर अस्पताल सित्सकरी का इंटरनाशनल कनेक्शन कोलकाता कांड में अब तक का सबसे बड़ा परदा फाश जैसे जैसे कोलकाता के आरजिकर मेडिकल कॉलिज में हुए रेप और मुर्डर केस की जाच आगे बढ़ रही है वैसे वैसे अस्पताल पर नए और संसनी खेज आरोप भी लग रहे है इसी बीच कॉलिज के पूर्व डिप्टी सुप्रिडेंट अख्तर अली ने जो खुलासा किया है उसके बाद तो इस केस में नया भूचा ला गया नियूज 18 इन इंडिया से एक्स्क्लूजव बाचीत में आरजिकर अस्पताल के पूर्व डिप्टी सुप्रिडेंट अख्तर अली ने जो बताया वो हैरान कर देने वाला है अख्तर अली ने कॉलेज के पूरू प्रिंसिपल संदीब घोश पर कई संसनी खेज आरोफ लगाये हैं जो जाच का रुख बदल सकते हैं अख्तर अली ने दावा किया कि संदीब घोश अस्पताल के लावारिश शवों को बेचने सहित कई अवैग गतिविध्यों में शामिल थे अख्तर अली ने ये भी आरोफ लगाया कि घोश बांगलादेश में बायो मेडिकल वेस्ट और मेडिकल उपकरों की तसकरी में लगे हुए थे इसके लावा बहुत सारा बेयाईनी काम जैसे बोडी का लेके जैसे डेट बोडी का लेके तसकरी करना जैसे बायो मेडिकल वेस्ट का मैंने बताया था इसको भी मैंने एक्सपोस किया था ये काफी ये दो कंप्लेइन काफी उचा लेवल में गया था लेकिन ये बहुत मतल अक्तर अली आर्जिकर मेडिकल कॉलेज के पूर्व डिप्टी सुप्रिटेंडेंडेंट है और 2007 से 2023 तक आर्जिकर मेडिकल कॉलेज को अपनी सेवाय दे चुके हैं। अक्तर अली ने ये भी आरोफ लगाया कि साल 2021 में संदीब घोश ने अपनी नियुक्ती के बात से ही छात्रों को जान बूच कर फेल करना शुरू कर दिया ताकि वो बच्चों को पास करने के नाम पर पैसे कमा सके। अक्तर अली ने ये भी आरोफ लगाया कि जब संदीब घोश को पत से हटाने या चांस्फर की बात होती तो वो जूनियर छात्रों को भड़का कर आंदोलन करवा देता था। उस पे आगए। आर्जिकर ने आगए।